कैलाश पर्वत पर माँ पार्वती ध्यानमग्न बैठी हैं। तभी वहाँ नारद मुनि आए।
नारायण नारायण, माता पार्वती, मेरा अभिवादन स्वीकार करें।
नारद मुनि की आवाज़ सुनकर माता पार्वती का ध्यान टूट जाता है। प्रणाम देवर्षि, कहिए कैसे आना हुआ?
इधर से गुजर रहा था माते तो सोचा माता पार्वती और भगवान भोलेनाथ के दर्शन करता चलो। क्या बात है माता, कैलाश पर्वत पर आप अकेली, भगवान भोलेनाथ कहीं दिखाई नहीं दे रहे?
मैं तो बहुत दिनों से तपस्या में लीन हूँ देवर्षि, ना जाने भोलेनाथ कहाँ चले गए। माता पार्वती भगवान भोलेनाथ को आवाज़ लगाती हैं, भोलेनाथ, भोलेनाथ। लेकिन माता की आवाज़ का भगवान भोलेनाथ कोई उत्तर नहीं देते हैं। तभी देवर्षि नारद अपनी दिव्य दृष्टि से पता लगाते हैं।
माता, भोलेनाथ तो इस समय पृथ्वी लोक पर हैं।
लेकिन भोलेनाथ इस समय पृथ्वीलोक पर क्या कर रहे हैं?
माता, सावन का महीना प्रारंभ हो गया है। भक्तगण भगवान भोलेनाथ को जल चढ़ाने के लिए कावड़ यात्रा कर रहे हैं। ऐसे में भगवान भोलेनाथ कावड़ियों की सहायता कर रहे हैं। हमें भी भगवान भोलेनाथ की सहायता करनी चाहिए।
अवश्य देवर्षि, लेकिन कैसे?
क्यों ना हम पृथ्वी लोक पर चलें और कावड़ यात्रा करके कावड़ियों की मदद करें, जिससे उनकी कठिन यात्रा सुगम हो सके।
आप ठीक कह रहे हैं देवर्षि नारद, हमें भी चलना चाहिए। माता पार्वती और नारद मुनि उसी समय साधारण मनुष्य का रूप धारण कर लेते हैं और कांवड़ लेकर पृथ्वी लोक पहुँच जाते हैं। दोनों कांवड़ यात्रा करने लगते हैं।
माता, हमें सबसे पहले गंगाजल भरना होगा, जिसके लिए हमें गंगोत्री जाना होगा।
ठीक है देवर्षि, हम लोग गंगोत्री चलते हैं। दोनों गंगोत्री की यात्रा करने लगे। गंगोत्री का मार्ग बेहद कठिन था। रास्ते में उन्होंने देखा कि एक व्यक्ति जिसके दोनों पैर खराब थे, वो अपने पैरों से चल नहीं सकता था। वो सड़क पर रेंग कर गंगोत्री से गंगा जल भरने जा रहा था। तभी उसके पास एक नौजवान आता है और कहता है,
आप कहें तो मैं आपके लिए गंगाजल भरकर ला दूँ? अ, नहीं, मैं गंगाजल खुद भर लूँगा। आप गंगाजल खुद भरना चाहते हैं तो मैं आपको गंगोत्री तक पहुँचा देता हूँ। ठीक है।
उस नौजवान ने अपाहिज व्यक्ति को अपने कंधे पर उठा लिया और गंगोत्री की ओर जाने लगा।
देख रही है माता, भगवान भोलेनाथ अपने भक्तों की किस तरह से सहायता कर रहे हैं।
हाँ देवर्षि, भोलेनाथ तो भोले हैं, वो अपने भक्तों का कष्ट नहीं देख सकते। दरअसल वो नौजवान कोई और नहीं बल्कि स्वयं भगवान भोलेनाथ थे, जो साधारण मनुष्य के भेष में कावड़ियों की मदद कर रहे थे। भोलेनाथ ने माता पार्वती और नारद मुनि को पहचान लिया और मन ही मन बोले।
देवी पार्वती, नारद मुनि, आप लोग यहाँ?
माता पार्वती और नारद मुनि ने मन ही मन में उन्हें उत्तर दिया, हाँ भोलेनाथ, जब आप अपने भक्तों की सहायता करने यहाँ आ सकते हैं तो हम भी पीछे क्यों रहते?
प्रभु, आप अपने भक्तों की सेवा कर रहे हो तो इस मनोहारी दृश्य का आनंद भला हम कैसे नहीं लेते?
केवल आनंद लेने आए हो नारद, या परोपकार करने की भी इच्छा है? अवश्य प्रभु, परोपकार से बड़ा तो कोई धर्म ही नहीं है। तो अब से थोड़ी ही देर बाद मेरा एक भक्त गंगोत्री में डूबने वाला है, जाकर उसकी रक्षा करो। ठीक है प्रभु।
भगवान भोलेनाथ का आदेश पाकर नारद मुनि माता पार्वती से कहते हैं,
माता, जल्दी चलिए।
क्या बात है देवर्षि? नारद मुनि माता पार्वती को सारी बात बताते हैं। हमें जल्दी चलना चाहिए। दोनों अपनी अपनी कावड़ लेकर तेज कदमों से गंगोत्री की ओर चल देते हैं, रास्ते में।
माता, मैंने प्रभु से ये तो पूछा ही नहीं कि मैं उस व्यक्ति को पहचानूँगा कैसे।
अब ये सोचने का वक्त नहीं है, वहाँ पहुंचकर हमें सब पता चल जाएगा।
ठीक है माता।
दोनों जैसे ही गंगोत्री पहुँचते हैं तो देखते हैं कि एक कावड़िया गंगा में डूब रहा था।
माता, वो देखिए, कावड़िया डूब रहा है, वही है भोलेनाथ का भक्त।
ये बातें करने का वक्त नहीं है देवर्षि, जल्दी उसकी सहायता कीजिए। ऐसा कहकर वो कावड़िया गंगा जल भरने चला जाता है। माता पार्वती और नारद मुनि भी अपने अपने लोटे में गंगा जल भर लेते हैं और शिव मंदिर की ओर चलने लगते हैं। तभी वो कावड़िया उनके पास आता है।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं हर साल कावड़ यात्रा करता हूँ और गंगोत्री से जल भरता हूँ, लेकिन मैंने आपको पहली बार यहाँ देखा है। लगता है भगवान भोलेनाथ ने आपको मेरे लिए ही भेजा है। ऐसा ही समझ लो भाई। मैं गंगा जल भरने गया था, लेकिन भर नहीं पाया। मैं गंगा जल भरकर आता हूँ। भगवान भोलेनाथ के बहुत बड़े भक्त लगते हो। डूबने के बाद भी तुम्हें डर नहीं लगता? तुम गंगा जल भरने जा रहे हो? जिसकी रक्षा स्वयं भोलेनाथ कर रहे हो, उसे किस बात का डर? आप दोनों से एक विनती है। बोलो, क्या विनती है? मैं भी आप दोनों के साथ चलना चाहता हूँ। इसमें विनती करने की क्या आवश्यकता है? तुम हमारे साथ चलो, तुम्हारा स्वागत है।
तीनों चलने लगते हैं। मैं बहुत थक गई हूँ, क्यों ना थोड़ा विश्राम कर लें?
अवश्य माते।
तीनों एक पेड़ पर अपना अपना कावड़ टांग देते हैं और पेड़ के नीचे विश्राम करने लगते हैं। तीनों गहरी नींद में सो जाते हैं। कुछ देर बाद एक औरत के रोने की आवाज़ सुनकर उनकी नींद खुल जाती है। स्वामी, आप मुझे छोड़कर क्यों चले गए? अब मैं जीवित रहकर क्या करूँगी? हे भोलेनाथ, ये आपने क्या किया? देवर्षि, लगता है कोई औरत दुख में है।
हाँ माता, वो बहुत करुण विलाप कर रही है।
हमें उसकी सहायता करनी चाहिए। वे आवाज़ की दिशा की ओर जाते हैं और देखते हैं कि एक पति पत्नी कांवड़ यात्रा कर रहे थे। पत्नी ज़ोर ज़ोर से रो रही थी और पति ज़मीन पर बेसुध पड़ा था। माता पार्वती ने देखा कि वो औरत गर्भवती थी। क्या बात है बहन, तुम रो क्यों रही हो? मैं और मेरे पति कांवड़ यात्रा पर निकले थे। गंगा जल भरकर भगवान भोलेनाथ को जल चढ़ाने जा रहे थे, लेकिन रास्ते में उन्हें सांप ने डस लिया और मेरे पति की मृत्यु हो गई। अब मैं जीकर क्या करूँगी? मैं भी अपने प्राण त्याग दूँगी। ऐसा कहकर वो औरत पत्थर पर अपना सिर पटकने लगती है। ये देखकर माता पार्वती से रहा न गया और वे उस औरत को रोक लेती हैं। रुको बहन, मेरे पास एक औषधि है जिससे शायद तुम्हारे पति के प्राण बच जाए। क्या मेरे पति के प्राण बच सकते हैं? हाँ, तनिक धैर्य रखो। माता पार्वती अपनी झोली में से एक औषधि निकालकर उस मृत व्यक्ति के मुँह पर रख देती हैं, जिससे वह व्यक्ति जीवित हो जाता है।
मैं कहाँ हूँ? मुझे क्या हुआ था? आप लोग कौन हैं?
स्वामी, आपको सांप ने डस लिया था। इस देवी ने आपकी जान बचाई है। व्यक्ति ने माता पार्वती को हाथ जोड़कर प्रणाम किया और कहा,
आपको भगवान भोलेनाथ ने भेजा है ना? मैं जानता हूँ, ये सब उनकी कृपा से ही हुआ है।
आपको भगवान भोलेनाथ पर इतना भरोसा है?
हाँ, भगवान भोलेनाथ बड़े दयालु हैं। वे अपने भक्तों को कष्ट में नहीं देख सकते। आपने मेरी जान बचाई है। क्या मैं और मेरी पत्नी आपके साथ चलकर अपनी यात्रा पूरी कर सकते हैं?
हाँ, क्यों नहीं? इस तरह वे दोनों भी माता पार्वती और नारद जी के साथ साथ चलने लगते हैं। थोड़ी दूर चलने के बाद उस गर्भवती औरत के पेट में पीड़ा होने लगती है। आह, कोई मेरी मदद करो! आह, मुझे बहुत पीड़ा हो रही है। माता पार्वती को समझते देर न लगी कि उसके प्रसव का समय आ गया है। तभी उसके पति ने कहा,
धीरज रखो माला, हम लोग भगवान भोलेनाथ की शरण में हैं। भगवान भोलेनाथ सब ठीक करेंगे। तुम सिर्फ़ भोलेनाथ का नाम लो।
हे भोलेनाथ, रक्षा करो। वहाँ देखो, शायद कावड़ियों के लिए राहत शिविर लगाया गया है, इसे वहाँ ले चलो। सभी उस गर्भवती औरत को कावड़ियों के लिए बने राहत शिविर में ले जाते हैं। वहाँ पहुंचकर माता पार्वती और नारद जी ने देखा कि भगवान भोलेनाथ अपने कई रूपों में कावड़ियों की सहायता कर रहे थे। कभी वो किसी घायल कावड़िए का उपचार करते तो कभी कावड़ियों को भोजन कराते। ये देखकर माता पार्वती और नारद जी भगवान भोलेनाथ को कोटि कोटि नमन करने लगे। शिविर में माता पार्वती ने उस गर्भवती औरत की सहायता की और उसका प्रसव करवाया। बधाई हो, आपको पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई है।
ये तो भोलेनाथ का आशीर्वाद है है ना माला? हम इसका नाम भोला रखेंगे। अब चलो, कावड़ यात्रा पूरी कर लें। लेकिन इस अवस्था में आप लोग कावड़ यात्रा कैसे करेंगे?
हाँ, माला को आराम की ज़रूरत है और ये नवजात शिशु, इसे कुछ हो गया तो?
किसी को कुछ नहीं होगा। भोलेनाथ सबकी रक्षा करेंगे।
वे सभी फिर से अपनी यात्रा प्रारंभ करते हैं। दो दिन की यात्रा के बाद वे सभी शिव मंदिर पहुँचते हैं और भगवान भोलेनाथ को जल चढ़ाते हैं। उसके बाद सभी अपने अपने घर चले जाते हैं। माता पार्वती और नारद जी कैलाश पर्वत पर आ जाते हैं।
माते, कावड़ यात्रा कैसी रही?
देवर्षि, भगवान भोलेनाथ के प्रति उनके भक्तों का अटूट प्रेम और विश्वास ही भोलेनाथ की शक्ति है। मेरा तो दिल कहता है मैं हर साल कांवड़ यात्रा पर जाऊँ और भगवान और भक्त के बीच के पावन रिश्ते का आनंद लूँ। जिस प्रकार भोलेनाथ अपने भक्तों की सहायता कर रहे थे, वो मनोहारी दृश्य मेरी आँखों में अभी भी तैर रहा है। लेकिन भोलेनाथ को अब आ जाना चाहिए, पता नहीं कहाँ रह गए। तभी कैलाश पर्वत पर भगवान भोलेनाथ प्रकट हो जाते हैं। प्रणाम प्रभु।
प्रणाम भोलेनाथ, आप सबका कल्याण हो। देवी पार्वती, देवर्षि नारद, आप दोनों ने जिस प्रकार मेरे भक्तों की सहायता की है, मेरा हृदय आप दोनों का ऋणी हो गया है।
आप हमारा ऋण चुका सकते हैं महादेव।
वो कैसे देवी?
अगली बार हमें भी अपने साथ ले चलिएगा।
माता ने मेरे मुँह की बात छीन ली। आप दोनों की मनोकामना अवश्य पूरी होगी।